गुड इवनिंग डियर एग्रियंस, आज हम बात करने वाले हैं आपके एकेडमिक फ़ीस के बारे में। आप सभी को बहुत सारा रिक्वेस्ट आया हुआ था हमारे पास कि कौन से ईयर में कितना फ़ीस लगता है ये आपको बताएं। तो ए टू जेड जितना भी इंफॉर्मेशन है फ़ी, फ़ीस के अकॉर्डिंग वो हम आप सभी को बताएंगे आज। दूसरा चीज़ ये कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देती हूँ कि आज फ़ी पेमेंट करने का जो आपका रजिस्ट्रेशन वाला जो था, रजिस्ट्रेशन तो नहीं, आपका जो एडमिशन फ़ी है उसको सबमिट करने का आज लास्ट डेट है। तो जितने लोगों ने भी नहीं किया है, लास्ट मोमेंट का वेट कर रहे हैं जो नहीं करना चाहिए था, आप सभी जो भी लोग बचे हुए हैं स्टूडेंट्स, आप सभी पे कर दीजिए। और जिन बच्चों ने अगर पे कर दिया है और अपना देखा नहीं है स्टेटस, पेंडिंग स्टेटस भी कभी-कभी हो जाता है, ठीक है, फ़ीस पेंडिंग में चले जाती है, तो आप पेमेंट सक्सेसफुल है कि नहीं वो चेक कर लेंगे, उसका स्क्रीनशॉट अपने पास रख के कंफर्म कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा जो नॉर्मल फ़ीस लगता है हमारा first year, second year, third year और फाइनल ईयर में, उसके बारे में है। दूसरा हम PRIVATE में कितना रखते हैं वो सेकंड पीडीएफ उसमें है। थर्ड जो आपका फाइ आपका वो होता है यानी कि सेल्फ फाइनेंस्ड सीट जो होता है एसएफ, उसका है, ठीक है। तो उसको हम बाद में देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो नॉर्मल सीट्स हैं उनकी बात करते हैं हम, जो नॉर्मल फ़ी है। तो फर्स्ट सेम, सेकेंड सेम यहाँ पे आप देख सकते हैं, first year, second year, third year और फोर्थ ईयर, चारों ईयर के बारे में दिया है। आप सभी को पता होगा बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स में डिग्री प्रोग्राम जो होता है वो चार साल का होता है और हर एक ईयर में दो सेमेस्टर होते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर। तो फर्स्ट सेमेस्टर में कितना फीस होता है और सेकेंड सेमेस्टर में कितना फीस होता है। तो अभी आपने जो फीस पेमेंट किया है वो पेमेंट किया है आपने six thousand two hundred eighty five rupees. तो ये जो six thousand two hundred eighty five rupees है आपको यहाँ पे देख रहा होगा seven thousand two hundred eighty five rupees. तो आपने देखा होगा कि बाद में आपको वन थाउजेंड भी अलग से आपका एग्जामिनेशन फ़ीस होगा। एग्जामिनेशन फ़ीस आपका क्या है, जब आप सेमेस्टर फ़ीस जिसे कहते हैं, जब आपका सेमेस्टर एग्ज़ाम होता है उसको कंडक्ट कराने के लिए जो IGKV है वो वन थाउजेंड रुपीज़ लेता है। उस फीस को भी यहाँ पर मिलाकर बताया गया है seven thousand two hundred eighty five rupees. और आपके एग्जामिनेशन फ़ी पे करने का लास्ट डेट तीस दिसंबर है और हो सके तो आप उसके पहले ही कर लीजिए, ठीक है। आपको जिनको भी सीट मिल गई है आपको करना ही पड़ेगा पेमेंट, नहीं तो आपको दिक्कत होगी, एग्ज़ाम देना है आप सभी को। तो, तो आपका टोटल होता है seven thousand two hundred eighty five rupees एक सेमेस्टर का। अगर हम हॉस्टल नहीं लेते हैं तो कोरोना की वजह से हॉस्टल सारे बंद है, इसीलिए अभी हॉस्टल फ़ी जो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, हॉस्टलार जो है, hostel amalgamated hostel caution money, mess caution money, electric charge, room rent, ये सारे चीज़ को नहीं जोड़ा गया, इसलिए हमारा फ़ी बनता है seven thousand two hundred eighty five rupees का, ठीक है। अगर हम हॉस्टल की फ़ी अकॉर्ड करते हैं या तो हमारे खाने का फ़ी जो है, हमारे रूम का जो है, अगर हम उसको मिलाते हैं तब हमारी फ़ीस कितनी होती है, nine thousand two hundred eighty five rupees, ठीक है। ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। आप अगर जनरली अगर कोरोना काल नहीं चलता, अगर आप हॉस्टल लेते तो आपको यही फ़ी पे करनी होती। नेक्स्ट आप देखिए कितना है सेकेंड सेमेस्टर में, जस्ट थोड़ा सा कम हो जाता है आपके सेकेंड सेमेस्टर में, तब आपकी फ़ीस कितनी हो जाती है, six thousand six hundred twenty five rupees. ये जनरली आपको पे करना है, ठीक है, six thousand six hundred twenty five rupees. ये आपके सेमेस्टर फीस को मिलाकर बता रहा है, ठीक है ना। इसी तरीके से आप सेकेंड ईयर में भी जाएंगे तो आपको उतना ही पे करना पड़ेगा दोनों सेमेस्टर में। थर्ड ईयर में भी जाएंगे तो आपको दोनों सेमेस्टर में उतना ही पे करना पड़ेगा। फोर्थ ईयर में जब आप जाते हैं तो फर्स्ट सेमेस्टर जो होता है वो तो आपका नॉर्मल लगेगा, जो आप सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में पे किए हैं six thousand six hundred twenty five rupees. पर जब आप फाइनल ईयर में रहते हैं, यानी कि फोर्थ ईयर जो है आपका लास्ट जो ईयर होता है उसे हम कहते हैं रावे प्रोग्राम। तो रावे जो प्रोग्राम होता है उसमें आपकी फ़ी थोड़ी ज़्यादा होती है। यहाँ पे देखिए आपका स्टार लगा हुआ है, ये बढ़ भी सकता है या घट भी सकता है। तो ये करीब होता है आपका, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे टोटल आपको दिखना पड़ेगा कि eight thousand one hundred twenty five rupees. क्यों? क्योंकि देखिए आपने जो डिग्री थी, डिग्री फ़ी जो होती है वो आपने first year second year third year में नहीं दिए रहते, पर जब आप फाइनल ईयर के लास्ट सेम में होते हैं तब आपको डिग्री की फ़ी जो होती है उसे पे करना होता है। और कितना चार्जेस है, पंद्रह सौ। तो जब हम सभी को टोटल करते हैं तो कितना देना होगा फाइनल ईयर के लास्ट सेम में आपको eight thousand one hundred twenty five rupees. तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। ये वाला जब तक हॉस्टल नहीं खुल रहा है तब तक आपको इतना पे करना पड़ेगा। अगर जब हॉस्टल खुलने लगे तब आपको कितना पे करना पड़ेगा, ये इतना, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, ये तो हमारे कॉमन बात हो गई। अब बात करते हैं हम PRIVATE कॉलेजेस की। फर्स्ट हमने GOVERNMENT कॉलेजेस की बात की थी, सेकंड हम PRIVATE कॉलेजेस की बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपकी अलग-अलग फ़ी बताई गई है, tuition fee, exam fee, enrolment fee, lab fee. ये आप हॉस्टल जाएं या ना जाएं इनका इससे कोई लेना देना नहीं है, ये आपको इतनी फ़ी लगेगी ही लगेगी। जैसे कि आप सभी को पता होगा, अभी आप सभी ने दिया होगा, जो PRIVATE वाले हैं उन सभी का जो एग्जामिनेशन फ़ी है वो सब कुछ ऐड है रहता है पहले से ही। आप सभी को पता होगा आपने कितना दिया है, twenty six thousand eight hundred fifteen rupees, लगभग सत्ताईस हज़ार के करीब। और I think जो अभी दिए होंगे आप ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सिक्स के करीब दिए होंगे, एट हंड्रेड फिफ्टीन नहीं, ये आपके एग्ज़ाम के टाइम उन लोग कंडक्ट कर लेते हैं, ठीक है।
तो ये है हमारा फर्स्ट ईयर का बात करें, इसमें भी हम first year, second year, third year, fourth year अलग अलग दिए हुए हैं। फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेम में कितना लगता है, twenty six thousand eight hundred fifteen rupees, लगभग सत्ताईस हज़ार के करीब। अब वही फर्स्ट ईयर के सेकेंड सेम में आपको कितना लगेगा, twenty five thousand eight hundred twenty rupees. उसी तरीके से जैसा हमने पहले देखा था, सेकेंड ईयर थर्ड ईयर आपका जो सेकेंड सेम में लगा था फर्स्ट ईयर के उतना ही फ़ी रहेगा। बस क्या चेंज होगा, जब हम फाइनल ईयर में जाएंगे तब हमारा डिग्री फ़ी ऐड हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये और फाइनल ईयर के लास्ट सेमेस्टर में हमारा हो जाएगा twenty seven thousand three hundred twenty rupees. तो ये होता है हमारा PRIVATE का। इसलिए जिन भी बच्चों को PRIVATE कॉलेज मिला है, अगर आप PRIVATE में एडमिशन ले सकते हैं, आपके घर की फैमिली की इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी है तो आप लीजिए। और अगर जो बच्चे PRIVATE में नहीं पढ़ सकते तो आप एक काम कर सकते हैं, आप सभी फ्लोट का ऑप्शन लीजिएगा। मैं आप सभी को बार बार कह रही हूँ, आप सभी फ्लोट का ऑप्शन लीजिएगा। अगर आपको फर्स्ट राउंड में, फर्स्ट काउंसलिंग में अगर आपको सीट मिली है तो आपको नेक्स्ट GOVERNMENT की सीट मिलने की पूरी पूरी चांसेस हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम, ये आता है हमारा, ये है सेल्फ फाइनेंस्ड सीट के बारे में कि कितना होता है इसका फ़ी। तो देखिए यहाँ पे भी उस तरीके से बांटा गया है, फर्स्ट सेमेस्टर में कितना है और सेकंड सेमेस्टर में कितना देना होता है हमको। तो फर्स्ट सेमेस्टर है जो हमारा tuition, other fees, games, library. पहला तो जो सेल्फ फाइनेंस्ड सीट होता है वो क्या होता है, बहुत बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कि सेल्फ फाइनेंस सीट जो मैम डाले हैं उनका ज़्यादा ज़्यादा रैंक में भी अच्छे अच्छे कॉलेजेस मिल गए। तो सेल्फ फाइनेंस्ड का मतलब ही है, कहते हैं ना पैसे देखकर सीट खरीदना एक उसी तरीके से है, पर पैसे देख के सीट खरीदना एक ये अनऑफिशियली चीज़ हो जाती है। यहाँ पे ऑफिशियली कुछ सीट्स रहती हैं जिनको रखा जाता है, फाइव परसेंट सीट जो होती हैं हर एक कॉलेज में रिजर्व होती हैं कि हम उनको हायर कॉस्ट में क्या कर सकें, कंफर्म कर सकें। तो उसी तरीके से यहाँ पे देखिए PRIVATE वालों का देखिए छब्बीस हज़ार था, पर सेल्फ फाइनेंस्ड वालों लोग का पचास हज़ार है, GOVERNMENT जो सीट्स हैं उनका, जो प्राइवेट्स हैं उनकी भी। तो ये फ़र्क है सेल्फ फाइनेंस्ड में, क्योंकि वो पैसे ज़्यादा दे रहे हैं इसलिए वो जो आपके उनके कम रैंक में भी जो है, अगर बहुत ज़्यादा रैंक है, जैसे कि मान लीजिए किसी बच्चे का आपका छः हज़ार पाँच हज़ार कोई रैंक है और उसको अंबिकापुर या जगदलपुर कॉलेज मिल गया, क्यों मिल गया? क्योंकि उसने ज़्यादा फ़ी पे की है आपके मुकाबले, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कितना है उनका। अगर डे स्कॉलर की बात करें तो फर्स्ट सेमेस्टर में है फिफ्टी थाउजेंड, सिर्फ यानी कि हॉस्टल छोड़कर बात करें तो फिफ्टी थाउजेंड और सेकेंड सेमेस्टर का भी है फिफ्टीन थाउजेंड, यानी कि साल का ही लगभग हो जाता है एक लाख रुपए। और अगर हम हॉस्टल प्लस की बात करें, हॉस्टल को साथ में रखते हुए बात करें तो एक लाख से भी ज़्यादा चला जाता है। तो ये चीज़ तो बहुत ज़्यादा घाटे की बात है। तो कोशिश करिए, थोड़ा मेहनत करिए भाई, जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए तो ठीक है, पर जो बच्चा अफोर्ड नहीं कर सकता, जनरली एग्रीकल्चर में मध्यम वर्ग के ही बच्चे आते हैं, तो आप सभी कोशिश करिए कि गलती से भी आपसे ये ऑप्शन ना चूज़ हो जाए, ठीक है। तो ये सारी थी हमारी फ़ी के अकॉर्डिंग इन्फॉर्मेशन। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आगे भी काउंसलिंग से रिलेटेड बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी आपके रिक्वेस्ट पे, और आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो हमें कमेंट करके बताएं। आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। Thank you so much.